Hello everyone, welcome to our YouTube channel Universal Path Academy. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स, जिससे रिलेटेड एक या दो क्वेश्चन आपको हमेशा एग्जाम में देखने मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम अच्छे से समझेंगे इसको। इंपॉर्टेंट अवार्ड से रिलेटेड लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चन आंसर नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेकर आएंगे। तो इस वीडियो को अच्छे से समझकर नेक्स्ट वीडियो में आप अटेम्प्ट लगा सकते हैं और हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला अवार्ड है Bharat Ratna award. Bharat Ratna award यह देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय पुरस्कार है और इसकी शुरुआत कब की गई थी? इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ चौवन में की गई थी और यह पुरस्कार छब्बीस जनवरी को भारत के राष्ट्रपति के द्वारा दिया जाता है। यह पुरस्कार राष्ट्रीय सेवा के लिए दिया जाता है। राष्ट्रीय सेवा का मतलब है कला, साहित्य और विज्ञान के लिए दिया जाता है और एक वर्ष में केवल तीन ही लोगों को Bharat Ratna दिया जा सकता है। तो ये इसका मेन पॉइंट है, याद रखिएगा। सबसे पहला Bharat Ratna, अगर क्वेश्चन आता है कि सबसे पहला Bharat Ratna अवार्ड किसे दिया गया, तो उसका आंसर होगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिन्हें कि पहला Bharat Ratna अवार्ड दिया गया। और इनके साथ ही सीवी रमन और राजगोपालाचार्य को भी यह अवार्ड दिया गया। पर अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे पहला अवार्ड किसे दिया गया, तो उसका आंसर होगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और इंदिरा गांधी पहली ऐसी महिला थी जिन्हें Bharat Ratna प्राप्त हुआ। इसके साथ ही सचिन तेंदुलकर Bharat Ratna प्राप्त करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी हैं और पहले संगीतकार एम एस सुब्बालक्ष्मी हैं जिन्हें कि Bharat Ratna प्राप्त हुआ। और फ्रेंड्स, वर्ष दो हज़ार पंद्रह में अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय को भी Bharat Ratna अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि मरणोपरांत सब Bharat Ratna पुरस्कार किसे मिला, तो इसका आंसर होगा लाल बहादुर शास्त्री, जिन्हें कि मरणोपरांत भी Bharat Ratna पुरस्कार दिया गया। तो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है Padma Vibhushan award. Padma Vibhushan award Bharat सरकार द्वारा प्रदान किया जाने वाला भारत का दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है और इसकी स्थापना दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। ये भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किया जाता है और सत्येंद्र बसु भारत के पहले ऐसे नागरिक थे जिन्हें Padma Vibhushan अवार्ड से सम्मानित किया गया। और इनके साथ साथ नंदलाल बोस, जाकिर हुसैन, वी के कृष्ण मेनन, जिग्मे डोरजी को भी ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया। लेकिन अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि भारत के पहले ऐसे कौन से नागरिक थे जिन्हें Padma Vibhushan अवार्ड से सम्मानित किया गया, तो इसका आंसर होगा सत्येंद्र बसु। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। लास्ट ईयर एग्जाम में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत का पहला Padma Vibhushan अवार्ड किसे मिला, तो इसका आंसर होगा भारत का पहला Padma Vibhushan अवार्ड सत्येंद्र बासु को उन्नीस सौ चौवन में दिया गया।
इसके अलावा अगर वर्ष 2020 की बात करें तो वर्ष 2020 में भी काफ़ी लोगों को ये पुरस्कार दिया गया है, जिसमें से George Fernandes, Arun Jaitley, Mary Kom, Sushma Swaraj जैसी हस्तियां हैं जिनको कि वर्ष 2020 में भी यह पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि वर्ष 2020 में किसे ये पुरस्कार दिया गया है, तो इसमें से ये सबका नाम आएगा। George Fernandes, Arun Jaitley, Mary Kom, Sushma Swaraj जैसी हस्तियां हैं जिन्हें कि वर्ष 2020 में Padma Vibhushan अवार्ड से सम्मानित किया गया। फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए हमने इसको डिटेल में पूरा किया है, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट अवार्ड है वीर चक्र अवार्ड। वीर चक्र ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, वीर तो वीर हमारे वीरों के लिए दिया जाता है। हमारे वीर मीन्स हमारी सेना, हमारी सेना के लिए अवार्ड बना है, जिसमें कि हमारी तीनों सेनाओं को शामिल किया गया है, जल सेना, थल सेना और वायु सेना। इन तीनों को दुश्मन के खिलाफ असाधारण प्रतिभा दिखाने के लिए यह अवार्ड दिया जाता है। और इस अवार्ड की स्थापना 26 जनवरी 1950 को की गई थी और अब तक 1322 वीरों को ये अवार्ड दिया जा चुका है, जिसमें कि नौ सौ अट्ठावन लोगों को मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया। अगला पुरस्कार है nobel prize. ये वेरी एंड वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत से क्वेश्चंस बनकर निकलते हैं। नोबेल पुरस्कार नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में वर्ष 1901 में शुरू किया गया था। इसकी घोषणा हर वर्ष अक्टूबर के महीने में की जाती है और यह पुरस्कार हर साल 10 दिसंबर को स्टॉकहोम में दिया जाता है। ये क्वेश्चन भी लास्ट ईयर SSC में आया था कि नोबेल पुरस्कार हर साल कहाँ दिया जाता है, तो इसका आंसर होगा कि नोबेल पुरस्कार हर साल स्टॉकहोम में दिया जाता है। इसकी घोषणा अक्टूबर में की जाती है और यह पुरस्कार 10 दिसंबर को दिया जाता है, याद रखिएगा। नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिया जाता है, जिसमें कि peace, physics, economics, literature, chemistry और मेडिकल साइंस को इंक्लूड किया गया है। टोटल छह क्षेत्रों में दिया जाता है। पहले ये पुरस्कार पांच क्षेत्रों में ही दिया जाता था, लेकिन वर्ष 1969 में इसमें अर्थशास्त्र मीन्स इकोनॉमिक को भी शामिल कर लिया गया है। तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा, अल्फ्रेड नोबेल ने ही डायनामाइट की खोज की थी और यहाँ पर यह पुरस्कार में मैथ के क्षेत्र में नहीं दिया जाता है, तो इसको याद रखिएगा। हमारा नोबेल पुरस्कार अधिक से अधिक तीन लोगों की भागीदारी में ही दिया जा सकता है और अब तक केवल दो ही ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी मृत्यु के बाद उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया। उनका नाम है फल्डर, इनका पूरा नाम है कार्ल फल्डर एंड हैमर सोल्ड, जिन्हें उनकी मृत्यु के बाद ये अवार्ड दिया गया। पर वर्ष 1974 में एक रूल आया कि मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार किसी को नहीं दिया जाएगा, तो मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार अब किसी को भी नहीं दिया जाता।
तो ये आज टेबल आपके सामने आई है, table very and very important है। ये टेबल में से बहुत बार क्वेश्चन बनकर निकल गए हैं और SSC में काफ़ी टाइम ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जिन्हें कि पहला नोबेल पुरस्कार मिला साहित्य के लिए, ये पुरस्कार उन्हें वर्ष 1913 में मिला। सीवी रमन जिन्हें भौतिक क्षेत्र के लिए 1930 में पुरस्कार दिया गया। मदर टेरेसा को शांति के लिए पुरस्कार मिला। हरगोविंद खुराना जिन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया और अमर्त्य सेन जिन्हें कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया। तो फ्रेंड्स याद रखना कि वर्ष 1901 में नोबेल पुरस्कार की स्थापना की गई थी और वर्ष 1913 में पहली बार रविंद्रनाथ टैगोर को साहित्य के लिए यह पुरस्कार मिला। और अगर हम वर्ष 2014 की बात करें तो वर्ष 2014 का शांति पुरस्कार कैलाश सत्यार्थी को बाल अधिकारों को प्रोत्साहन करने हेतु दिया गया था। और यहाँ पर महात्मा गांधी का नाम पांच बार पुरस्कार के लिए निकाला गया, लेकिन उन्हें एक बार भी ये अवार्ड नहीं मिला। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद रखिएगा। दो बार अगर क्वेश्चन आता है कि दो बार nobel prize किसे मिला, तो इसका आंसर होगा मैडम क्यूरी, जिन्हें भौतिक और रासायनिक क्षेत्र में दो बार nobel prize से सम्मानित किया गया। Very and very important question है। नेक्स्ट है Arjuna Award. अर्जुन पुरस्कार का प्रारंभ वर्ष 1961 में किया गया था और अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ियों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है, जो कि खेल के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। अब तक वर्ष 2020 तक 700 खिलाड़ियों को Arjuna Award से सम्मानित किया जा चुका है। Arjuna Award के साथ 5 लाख रुपए की राशि, अर्जुन की प्रतिमा जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है, और एक सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जाता है। It is very and very important. Next है Jnanpith Award. Jnanpith अवार्ड भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है और इस पुरस्कार में ग्यारह ग्यारह लाख रुपए और वाग्देवी प्रतिमा जैसा कि आपको डायग्राम में दिख रहा है साथ में दिया जाता है। और अगर क्वेश्चन आता है कि पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला, तो इसका आंसर होगा पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार शंकर कुरूप को मलयालम साहित्य के लिए दिया गया। यहाँ से एग्जाम में दो तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है कि पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला, तो इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। और अगर हम वर्ष 2017 की बात करें तो वर्ष 2017 में कृष्णा सोबती हैं, जिन्हें कि हिंदी साहित्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के लिए दिया जाता है। इसके साथ ही दो पुरस्कार और भी हैं, सरस्वती सम्मान पुरस्कार और मूर्ति देवी पुरस्कार। अगर हम बात करें सरस्वती सम्मान पुरस्कार, तो सरस्वती सम्मान पुरस्कार हरिवंश राय बच्चन को वर्ष उन्नीस सौ बानवे में दिया गया था। ये व, ये उन्हें साहित्य के लिए प्रदान किया गया था। वेरी एंड वेरी इंपॉर्टेंट है, ये तीनों पुरस्कार साहित्य के लिए दिए जाते हैं।
Jnanpith पुरस्कार प्राप्त करने वाली अगर पहली महिला की बात करें तो पहली महिला है आशा पूर्णा देवी, जिन्हें Jnanpith Award दिया गया। और पहले हिंदी लेखक है सुमित्रा नंदन पंत, जिसे कि Jnanpith पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है दादा साहब फाल्के अवार्ड। ये आप सभी जानते हैं कि यह अवार्ड भारतीय सिनेमा के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है। सबसे पहला पुरस्कार देवी, देविका रानी को दिया गया। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि पहला पुरस्कार किसे दिया गया, तो सबसे पहला दादा साहब फाल्के अवार्ड देविका रानी को दिया गया। दादा साहब फाल्के अवार्ड को फादर ऑफ इंडियन सिनेमा भी कहा जाता है। वर्ष 2018 में छाछठवां दादा साहब फाल्के अवार्ड अमिताभ बच्चन को दिया गया। उससे पहले वर्ष 2017 में पैंतीसवां दादा साहब फाल्के अवार्ड विनोद खन्ना को दिया गया। ये याद रखिएगा, 2017 में विनोद खन्ना को दिया गया और वर्ष 2018 में अमिताभ बच्चन को दिया गया। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है द्रोणाचार्य अवार्ड। द्रोणाचार्य अवार्ड, इस पुरस्कार की स्थापना 1985 में की गई थी। द्रोणाचार्य पुरस्कार ओलंपिक खेलों, पैरालंपिक खेलों, एशियाई खेलों, राष्ट्रमंडल खेलों, विश्व चैंपियन, विश्व कप और क्रिकेट जैसे स्वदेशी खेलों को प्रदान किया जाता है। अब तक टोटल 104 द्रोणाचार्य अवार्ड दिए जा चुके हैं। ये अवार्ड ज़्यादातर स्पोर्ट्स कोच को प्रदान किया जाता है। और अगर बात होती है कि फर्स्ट अवार्ड किसे मिला, तो फर्स्ट द्रोणाचार्य अवार्ड ओम प्रकाश भारद्वाज को 1985 में दिया गया। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है आर डी बिरला अवार्ड। हमें ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें सिर्फ आपको याद रखना है कि यह अवार्ड किस क्षेत्र से संबंधित है। तो R D Birla award Birla foundation द्वारा स्थापित किया गया था। यह अवार्ड हर एक वर्ष भारत में कार्य कर रहे भारतीय वैज्ञानिकों को उनके 5 वर्षों की उपलब्धियों के लिए प्रदान किया जाता है। इसमें 50 वर्ष की आयु सीमा रखा गया है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट अवार्ड है Dhanvantri award. Dhanvantari award, ये अवार्ड मेडिकल साइंस में अच्छे प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा किस क्षेत्र से संबंधित है। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है पुलित्जर अवार्ड। पुलित्जर अवार्ड ये वेरी एंड वेरी इंपॉर्टेंट है। ये पुरस्कार 1917 में अमेरिका द्वारा प्रारंभ किया गया था। ये न्यूज़पेपर, मैगजीन, जर्नलिज्म और लिटरेचर के क्षेत्र में प्रदान करने वाला पुरस्कार है। ये पुरस्कार कहाँ प्रदान किया जाता है, तो इसका आंसर होगा यूएसए के कोलंबिया विश्वविद्यालय द्वारा यह पुरस्कार प्रत्येक वर्ष प्रदान किया जाता है। और सबसे पहला पुलित्जर पुरस्कार किसे मिला, अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो इसका आंसर है सबसे पहला पुलित्जर पुरस्कार जिसे कि गोविंद बिहारी द्वारा मिला गया। अगला है Tansen Award. यह अवार्ड संगीत के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है UNESCO Award. यह अवार्ड ह्यूमन राइट्स अवेयरनेस के लिए दिया गया है। यूनेस्को जिसमें कि एक सौ तिरानवे सदस्य देश है और 11 सहयोगी देश है, ये याद रखना है।
भारत 1946 में यूनेस्को का सदस्य देश बना। ये इंपॉर्टेंट है कि भारत कौन से वर्ष में यूनेस्को का सदस्य देश बना, तो इसका आंसर होगा भारत वर्ष 1946 में यूनेस्को का सदस्य देश बना। हमारा अगला है Mahatma Gandhi peace prize. Mahatma Gandhi peace prize ये भारत सरकार द्वारा इंटरनेशनल शांति के लिए दिया जाता है और इसके साथ एक करोड़ रुपए और एक सर्टिफिकेट भी प्रदान किया जाता है। हमारा नेक्स्ट अवार्ड है Oscar Award. इसकी शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी। यह विश्व फिल्म जगत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। अगर भारतीय फिल्म जगत की बात करें तो भारतीय फिल्म जगत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है दादा साहब फाल्के अवार्ड और विश्व जगत का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है Oscar Award. इसको याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन आता है कि 36 बार Oscar Award जीतने का रिकॉर्ड किसने बनाया है, तो इसका आंसर होगा वॉल्ट डिज्नी, जिन्होंने 36 बार Oscar Award जीतने का रिकॉर्ड बनाया है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आता है। तो फ्रेंड्स, ये थे इम्पोर्टेंट अवार्ड का थ्योरी सेक्शन। ये थ्योरी सेक्शन कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड लास्ट ईयर के क्वेश्चंस लेकर आएंगे जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो वहाँ से आप अटेम्प्ट लगा सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपने अच्छे से समझा भी होगा, तो इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best.